नमस्कार दोस्तों, 365 साला में आप सभी का सवागत करता हूं दोस्तों, ये 79,000 टीजर वर्ती के बारे में जानकारी आप लोग को देना रहता हूं यज़ 79,000 टीजर वर्ती है अभी आप लोगों ने देखा कि कल कल आडर के बारे में फैसला आया है कि 29 मार्च को तो सबसे बड़ी खुसकभरी तो यही है कि जो इतना 22 फरवरी से यह आडर रिजर्व हुआ था लेकिन अब 29 मार्च का दिन मुकरर हुआ है कि 29 मार्च को दिन में 10 बजे जड़ सहाब आडर सुनाएंगे दोस्तों इस बिसे में कई बार बोल जो भी चुके हैं एक बिसेश जानकारी आप लोग को यह देनी थी कि हमारे कुछ वीडियो पर कमेंट आ रहे थे कि पास कितने लोग हो रहे हैं कितने लोग पास हो रहे हैं और कटाफ के जो लोग पार हैं उनके बिसे में देखे दोस्तों एक बिसेश जानकारी आप लोग को यह देनी है कि देखे 60-65 कटाप पर अगर फैसला आता है तो 85,000 से ज़्यादा लोग पास नहीं होंगे यहाँ आप स्वेम आप देख रहे हैं कि सत पर सती को परमारित दावे हैं मैं जो बोल लहाँ हूँ आप लिख लीजिए आपके पास पेन होगा कापी होगी आप उस पर लिख लीजिए मैं बोल लहाँ हूँ 85,000 से ज़्यादा बिल्कुल नहीं पास होंगे मैं 85,000 बहुँ ज़्यादा बोल लहाँ 80,000, 85,000 अधिक्तम मैं बोल लहाँ 85,000 से ज़्यादा बिल्कुल नहीं पास होंगे बहुँ से लोग एक लाक या सवा लाक या डिर्ड लाक की भी बात कर रहे हैं कितने लोग पास हो जाएंगे लेकिन 97 की जो कटाफ निधारत किया गया है गवर्मेंट द्वारा उसको अगर माना जाए तो 85,000 से ज़्यादा पास नहीं होगे 85,000 एक भी नहीं होगा यह भी बोल दूँ 85,000 एक भी नहीं होगा 85,000 दो भी नहीं होगा 85,000 से नीचे ही पास होंगे लोग अगर 85,000 एक भी हो गया ना तब भी मैं मान लूँगा कि मेरा दावाज उठा है पचाशी ज़ार एक भी नहीं होगा अब आप समझ सकते हैं कि मैं किन तत्थों पर बात कर रहा हूं हमने इस बिसे पर सर्वे किया था हमने और इसका वीडियो मैं डाल चुका हूं आप देख सकते हैं बहुत पीछे हम साइद बारा वीडियो के पीछे हम डाले रहे थे उसमें बहुत सारे बच्चे थे जिसमें आभी सर्वे किया था मेरा भी अणभूए ही करता है 85,000 से ज्यादा बिल्कुल नहीं पास होगे एक तो बात है 85,000 से ज्यादा नहीं पास हो रहे हैं और दूसरी बात मैं यहां बोलना है जो कटाफ़ार है उनको निकती मिलेगी डंके की चोड़ पर मिलेगी दोस्तों 85,000 जो लोग पास हो रहे हैं आपको बता दूँ बहुत से लोग मेरे पिछले वीडियो पे कमेंड किये थे कि अगर आप 85,000 लोगों को पास कर रहे हैं तो सीटों की संक्यात 79,000 है भाई 85,000 पास हो रहे हैं तो 85, आपकी नौकरी लेने नहीं आ रहे हैं 85,000 जो बंधू पास हो रहे हैं उसमें से 20-25,000 पिछली नुक्ती के हैं जो पिछली जौइनिंग में हैं सिच्छक बने हुए हैं उन लोगों ने भी सूपर टेट का गिजाम दिया था उन लोगों का भी नंबर 100 नंबर 105 नंबर 110 नं प्रफ्तों 20-25,000 लोग हैं जो काउसलिंग नहीं कराएं अपनी नौकरी करएं बहुत से लोग बोल रहे हैं कि वह अपना जिला पाने के लिए हो सकता है कौई भी अपना जिला पाने के लिए एक साल और लेड़ साल या 6 महिने की सिनियर्टी नहीं खोएगा अगर कोई अपना अब नया काउंसलिंग करा रहा है तो वह मुर्ख है कोई ऐसा नहीं करेगा कि एक साथ ही 60-70,000 लोगों से जुनियर बन जाएगा कोई ऐसा नहीं करेगा तबादला तो होता रहता है कोई जरूरी है कि अब नई जुआनी लेकर तबादला हो जाएगा तबादले का 85,000 लोग पास हो रहा है इस में से 20-25,000 पिछले भरती कसी चक है वह नहीं आने वाले 85,000 में से आप 25,000 गटा लेजिए कितना हुआ 85,000 से 75,000 लोग 60,000 लोग हो गया 85,000 में 25,000 गटा यह 60,000 हुए एल्टी ग्रेट में 8,000 गर एल्टी ग्रेट का पूरया का पूरा रिजल निकल जाता है 8,000 लोग बाहर हो रहे हैं और कुछ KBS में बाहर हुए हैं कुछ राटस्थान में कुछ दिल्ली में इस तरह से विभिनिक जाम में UPSI में भी बाहर हु उनको नुक्ती मिलेगी बिल्कुल नहीं मिलेगी और उसके बाद भी नुक्ती पाने के बाद भी मैं कह रहा हूँ हो सकता है यस जनरल OBSI के तो नहीं कह सकता हूँ हो सकता है यसटी, यसटी की सीटाएं रिक्त पढ़ सकती है और अगर सीटाएं और गाटाब घटा करके बाकी लोगों को भी सकता है तो बाकी लोगों को लिया जाए लेखिविजी स्वस्त नरल नतो साथार्न नहीं है आपने UP Tate का एक्जाम पास किया है, Super Tate का एक्जाम पास किया है, जो गॉर्मेंट ने बिना कटाफ बताई ही, बिना कटाफ बताई ही 97 का जो हाई कटाफ लगाई थी, उसको भी आपने पार किया, तो आप पुरी तरह से मिधावी हैं आप निश्चिंत रहिए एक बात और बता दो कोई यह कमेंट अब नहीं करेगा कि मेरा 63 गुडांक है होगा कि नहीं मेरा 65 गुडांक है होगा कि नहीं मेरा 64, 65 कितना गुडांक है होगा कि नहीं एक बात बता दो बिलकुल बता दो यह 60 गुडांग भी है ना तो होगा डंके की चोट पर होगा गुडांग का कोई मतलब नहीं है यार 69 गुडांग पर भी होगा 60 गुडांग पर भी होगा 60 गुडांग पर भी होगा 62 गुडांग का कोई मतलब नहीं है आपने 97 का जो कटाफ पार किया है, गुडांग का कोई मतलब नहीं है, गुडांग का मतलब तब होता है, जब संख्या जादे हो, 79,000 भरती है, 2000, 3000, 4000 नहीं है, 79,000 भरती है, तो आप निश्चिंत रहिए, मैं बोल लहाँ न, कटाफ के पार हैं, तो नुक्ति मिलेगी, अगर 60, 65 पर फैसले आते हैं, और कटाफ के पार लोगों का नहीं होता है न, तो वो लोग कमेंड कर सकते हैं, वो लोग मेरे पास आ सकते हैं, मैं जो क ज़्यादा नहीं पास होंगे, ये भी मैं बोल ला हूँ, जो लोग बोल ला है, माले एक जिला में, एक हजार लोग भी पास होते हैं, तो 75 जिला में 75,000, मैं तो 75,80 मान रहा हूँ, 85 नहीं मान रहा हूँ, लेकिन अधिक्तम, अधहद से ज़्यादा पास हो गए, तो 85,000, तो आप दिन दूर नहीं है, जल्दी जब 29 मार्च को फैसला आएगा, तो आप स्वैं देख सकते हैं, फैसला आ जाएगा, उसके बाद जब संसोधी तैंसवर की की बारें बता रहेते हैं, एक या दो नमबर बढ़ेंगे, तो बहुत से बंदू नाराज हो गए, भाई जो अपनी बात दोहराता हूँ, मैं आपको अंदकार में नहीं रख सकता, इस से मतलब यूपी टेट में तमाम गड़बड़ियां थी, तो एक या दो नमबर मुश्कल से बढ़ा था, इसमें तो कोई गड़बड़ी नहीं थी, कुछ प्रशनों प्रापति दर्ज कर सकते हैं, एक या दो नमबर ज्यादा नहीं बढ़ने वाला है, तो दोस्तों ये बता दिया हूँ, देखिए, सत प्रसत प्रमारिद्दा में हैं, 85,000 से जादा बिल्कुल नहीं पास होगा, इसको भी लिख लिख लिए, नोट डाउन कर लीजेगा, और कटाफ के पार हैं, और 60, 60 आता है, तो बिल्कुल होगा, इस पर भी आपनी शिंद्र ये, दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजेगा, शेयर कर दीजेगा, एक बात मैं आप लोगों को बता दो, अगर आप चैनल से नहीं जूड़े हैं, तो जूड़ जाईएगा, और अगर आप खुश हैं हमसे, हमा बस जितना भी गुरूफ है, आप सेयर करिए, क्योंकि हम किसी को अंधकार में नहीं रख रहे हैं, हम चाहते हैं कि जितने भी 85,000 लोग पास हो रहे हैं, वहां तक मेरी आवाज पहुंच जाए, जो भी 85,000 लोग पास हो रहे हैं, वह सुलन है, कि वह कटाफ के पार हैं, तो बताने वाले कौन हैं, बिल्कुल होगा, डंके की चोट पर होगा, वह नहीं जानते हैं, मैं जानता हूँ, तो दोस्तों बस यहीं करना है, वीडियो को लाइक करिएगा, सेयर करिएगा, जितने भी वाटसप ग्रूप हैं, फेस्बूप ग्रूप हैं, अगर आप मुझे ध दोस्तों, धन्यबाद आप लोगों को